बहुत बहुत स्वागत है सभी का हमारे youtube channel StudentsMedia में। मैं हूं राज और आप देख रहे हैं students media youtube channel. Bihar university के उन्नीस से बाईस के पार्ट वन के छात्र छात्राएं, रिजल्ट का आप ज़्यादा इंतजार नहीं करना है। 2022 में आएगा जनवरी के महीने में, लगभग 3 जनवरी के बाद ही रिजल्ट आपका जारी किया जाएगा। तो मोटा मोटी हम मान करके चले कि 5 जनवरी तक हो सकता है कि आपका रिजल्ट आ जाए। ये परीक्षा नियंत्रक जी का कहना है, क्योंकि वीसी महोदय अभी विश्वविद्यालय में नहीं है, छुट्टी चली है क्रिसमस और न्यू ईयर की 2 तारीख तक। 1 तारीख तक सभी यूनिवर्सिटी कॉलेज को ऑफिशियल छुट्टी दिया गया है। 2 तारीख को संडे है। 3 तारीख से विश्वविद्यालय अपने नियत समय और जो आम दिनों में काम करती है वो काम काज करेगी अपने समय के अनुसार। अ, कुछ छात्र छात्राओं ने रिजल्ट देख लिया है और comment ये किया जा रहा है कि क्या मेरा रिजल्ट चेंज हो सकता है। तो हाँ, आपका रिजल्ट चेंज हो सकता है, लेकिन एक कंडीशन होगा। यदि आपके भी रिजल्ट में ऑड नंबर शो हो रहा होगा वैसे सब्जेक्ट में जिसमें प्रैक्टिकल वगैरह नहीं है, उसके बावजूद भी आपको इस टाइप से नंबर मिला हो सैंतालीस, तिरपन, संतावन, पैंसठ, इस टाइप से, तो आपका रिजल्ट चेंज हो जाएगा। वहीं यदि आपका प्रैक्टिकल वाला सब्जेक्ट है और इस टाइप का ऑड नंबर वगैरह शो हो रहा है तो कम चांस है कि आपका रिजल्ट चेंज हो। और वहीं आपको यदि अड़सठ, बहत्तर, बयालीस, पैंतालीस नहीं, बयालीस के बाद छियालीस हो, बावन हो, इस तरीके से आपका नंबर मिला हो तो आपका रिजल्ट चेंज ना होगा। क्योंकि माना जा रहा है कि इस तरीके का रिजल्ट जो है उसमें कोई गलती नहीं हुई है, जिसमें ऑड नंबर आया है उसमें गलती होने की संभावना है। तो जो कोडिंग होगी फिर से अच्छे तरीके से, तो जो एम आर शीट स्कैन हुई है तो उस वक्त रिजल्ट आपका चेंज हो सकता है। जिनका 11 नंबर, कुछ छात्रों का 50 नंबर इंग्लिश में 11 नंबर दिया गया है, तो उसमें तो खैर चेंज होना ही है। तो रिजल्ट का आप लोग फिर से इंतजार कीजिए। एक तरफ से सवाल ये पूछा जा रहा है कि First Division जो है पार्ट वन में लाने के लिए, First Division से पास होने के लिए पार्ट वन में कितने नंबर चाहिए। अब देख पा रहे हैं स्क्रीन पर ये मार्कशीट है, आप देखिएगा इनका, तो इनका दो सौ सड़सठ नंबर है। कहा जाता है कि आपको, आप जितने पेपर का आप एग्जाम देते हैं ओवरऑल का 60% आपका होना चाहिए First Division लाने के लिए। यदि आपका नंबर, आपका टोटल एग्जाम 500 नंबर का होता है तो आपको 300 नंबर लाना पड़ता है First Division के लिए। इनका, इनका कितना है, तो इनका आप देखेंगे तो इनका दो सौ सड़सठ है, लेकिन हम फिर भी कहेंगे कि ये स्टूडेंट अभी First Division से है, First Division से पास है। अब आप कहेंगे कैसे, तो हम आपको बताएंगे। आप जो देख पा रहे हैं स्क्रीन पर, देखिए ग्रेजुएशन में जो होता है आपको सब्सिडरी First Division के लिए जोड़ा नहीं जाता है। First Division हो या सेकेंड डिवीजन हो, वो आपके सब्सिडरी से डिसाइड नहीं होता है, आपके ऑनर्स पेपर से डिसाइड होता है। और पार्ट वन पार्ट टू में जो आपका रिजल्ट दिया जाता है ना, उसमें सीधे लिखा जाता है कि आप पास है या आप फेल है या आप प्रमोटेड है। अब देखिए पास का कॉलम है तो पास के नीचे इसमें एक और पास होता तो ये स्टूडेंट पास होते, लेकिन आप देख पा रहे हैं प्रमोटेड है, यहाँ पर प्रमोटेड कर दिया गया है, प्रमोटेड इन कंपोजिशन, मतलब कि इनका जो 50 हिंदी और 50 इंग्लिश है उसमें से किसी में पासिंग मार्क्स से कम नंबर आया है। अब देख पा रहे हैं यहाँ पर एक में 24 नंबर इनको आया है 50 वाला में और एक में 11 नंबर आया। अब ये जो 11 नंबर है, ये 11 नंबर एक्चुअली में यहाँ पर रॉन्ग है। अब 11 के जगह, अब तो ये 25 क्वेश्चन का आंसर करना था तो 25 दूनी 50 होता, तो या तो इनको 10 मिलता नहीं तो 12 मिलता। तो इनका नंबर, ये मार्कशीट वाले, किनका मार्कशीट है आप देखिएगा, सोनू कुमार, तो आपका रिजल्ट जो होगा चेंज होगा। आप देख पाइए 11 नहीं होगा, कोई और नंबर यहाँ पर बैठेगा तो हो सकता है कि जो आपका नई रिजल्ट है आप उसमें पास हो जाए। तो आप देख पा रहे तो इनका हिंदी कंपोजिशन में पासिंग मार्क्स से कम नंबर है, इसलिए इनको प्रमोटेड रखा गया है। अब देखिएगा यहाँ पर, देखिए ऑनर्स आपका इंपॉर्टेंट है कि ऑनर्स में आपका 60% नंबर आया है कि नहीं आया है। तो इनका देखिए, इनका जो ऑनर्स है फिजिक्स ऑनर्स है, पेपर वन थ्योरी में इनको मिला अड़तीस नंबर, उसके बाद देखिएगा पेपर टू थ्योरी में मिला इनको, आप देख पा रहे हैं सैंतीस नंबर। तो अड़तीस और सैंतीस मिलाकर के पिछहत्तर हुआ और इनको जो है पैंतालीस नंबर इनको प्रैक्टिकल में मिल गया, तो टोटल इनका हुआ 120 नंबर, 120 नंबर। अब यहां पर देखिएगा तो दो सौ का 60 प्रतिशत एक सौ बीस होता है, मतलब कि ये स्टूडेंट पार्ट वन में First Division से पास है। आप देख पा रहे हैं साढ़े दूनी एक सौ बीस। तो आपका जो डिवीजन डिसाइड होता है, और अभी यहाँ पर नहीं लिखा गया डिवीजन, देख पा रहे हैं कहीं पर भी नहीं है डिवीजन लिखा हुआ। आप देखिएगा तो आपका सेकेंड ईयर का भी जो रिजल्ट आएगा उसमें भी सिर्फ ऐसे ही होगा, सिर्फ पास है या आप प्रमोटेड है या फेल है, वो आपको नीचे यहाँ पर दे दिया जाएगा। थर्ड ईयर का जब आप एग्जाम दीजिएगा तो थर्ड ईयर के मार्कशीट जो आएगा, थर्ड ईयर के मार्कशीट पर आपके पार्ट वन का नंबर टोटल ऐड रहेगा, पार्ट टू का नंबर टोटल ऐड रहेगा और पार्ट थ्री का टोटल नंबर ऐड रहेगा। तो पार्ट वन में 200, पार्ट टू में 200 और पार्ट थ्री में 400 नंबर, 800 नंबर। 800 में से 480 नंबर आपको लाना होगा, तब आप First Division से आप पास होंगे। तो पार्ट थ्री में आपको पता चलेगा कि आप First Division से पास है कि सेकेंड डिवीजन से। लेकिन हाँ, इतना अनुमान आप लगा सकते हैं, अनुमान क्या कंफर्म लेकर चल सकते हैं कि हमको ऑनर्स में यदि 120 नंबर मिला है तो हम समझिए तो First Division से पास है पार्ट वन में। अब एक सवाल ये भी आता है कि सर मान लीजिए 120 है, यहाँ पर हमको 116 नंबर मिलता तो हम सेकेंड डिवीजन से पास होते, ठीक है। पार्ट टू में यदि हम जाते हैं, पार्ट टू में यहाँ पर हमको 124 नंबर मिल जाता है, मतलब कि चार नंबर एक्स्ट्रा हो गया, और पार्ट वन में हमको कितना मिला हुआ है 116, तो क्या वो चार 116 में आकर के ऐड होकर के 120 हो जाएगा, तो 240 हो जाएगा। तो क्या हम First Division हो सकते हैं पार्ट थ्री में? हाँ, तो आप बिल्कुल हो सकते हैं। मतलब कि कमोबेश पार्ट टू, पार्ट वन या पार्ट थ्री मिला करके 60% आपके ऑनर्स में होते गए तो आप First Division से आप पास हो जाएंगे। तो उम्मीद है कि अब आपको समझ में आ गया होगा कि First Division किस तरीके से डिसाइड होता है और First Division कितना पर आता है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस वीडियो को देखने के लिए।